है और आज के स्वागत है। आज जो हम लोगों ने मार्केट देखा वो बहुत ही कन्विंसिंग मार्केट था मेरे लिए। आ, मैं चाहता था कि ऐसा ही एक दिन हो जाए। मैंने आप लोग को कल बताया भी था कि निफ्टी मैं चाहता हूँ कि एक दिन ऊपर ग्रीन कैंडल आए क्योंकि दो दिन बैक टू बैक फॉल किया है और उसके बाद एक पैटर्न जो है इस तरह का पैटर्न जो हेड एंड शोल्डर पैटर्न हम कहते हैं वो बनने के लिए अभी ये ये चीज ऐसे गिरना बाकी था। तो वो ऑलरेडी ग्रीन कैंडल फॉर्म हो चुका है। कल रेड कैंडल के साथ अगर मार्केट गिरना शुरू करता है then very good for us. मैं चाहूँगा कि कल निफ्टी गैप अप हो, उसके बाद धीरे धीरे मार्केट गिरना शुरू करे। एक बेस्ट ऑप्शन है हमारे लिए सेल करने के लिए निफ्टी, और यहाँ से हमें निफ्टी बहुत लोअर लेवल तक 18,200, 18,000, 7,000, 17,800 ये सारे लेवल्स हम लोग को देखने को मिल सकते हैं। सो, निफ्टी बहुत इजी चार्ट हो गया। लेकिन अगर बैंक निफ्टी की बात करें, जो हमने डिसाइड किया था, आज मेरा भी दो एसएल हुआ है बैंक निफ्टी में, क्योंकि पहले मैंने प्लानिंग किया था कि मार्केट जैसे ही लो टूटेगा वो मैं सेल ऑफ करूँगा, और एग्जैक्टली वही हुआ। मार्केट जैसे ही टूटा मैंने शॉर्ट सेल किया, forty three thousand seven hundred का कॉल मैंने शॉर्ट किया था जैसे ही यहाँ पे सेल ऑफ हुआ था। एक्चुअली मैंने, मेरे को पता था कि पहले दो तीन कैंडल में मूवमेंट नहीं हो तो बेटर है, तो मैं रुक गया था। एक्चुअली मैंने दस बजे के बाद ही एंट्री लिया। इस लेवल के आसपास मैंने एंट्री लिया, मार्केट थोड़ा बहुत नीचे गया, यहाँ गया, लेकिन जब सॉरी ये तो दो दिन पहले का मूवमेंट है, एक मिनट, ओके, मार्केट नीचे गया, ऊपर गया, मैंने एंट्री यहाँ पे कहीं लिया था, ठीक है, ये वाला कैंडल पे, रेड कैंडल पे मैंने एंट्री ले लिया था क्योंकि लो पे लो ब्रेक कर रहा था, ठीक है। जब इस कैंडल का लो ब्रेक किया तब मैंने एंट्री लिया था, मार्केट धीरे धीरे नीचे आया, जब यहाँ गया ना तब मेरा एसएल हिट कर दिया। इस ग्रीन कैंडल पे उसने एसएल हिट किया, क्योंकि ये दो कैंडल ऊपर गए थे, मैंने पंद्रह पॉइंट का एसएल लेके 44,300 या 400 मैंने शायद शॉर्ट सेल किया था पुट ऑप्शन, ताकि मैं मार्केट को उल्टी तरीके से देख सकूँ। लेकिन फिर मार्केट नीचे गया एंड देन फाइनली हावर करते हुए मार्केट नीचे चला गया और उसके बाद उसी लेवल पे क्लोज हो गया। एक्चुअली देखा जाए तो मेरे लिए मार्केट और बेटर पोजीशन पे आ गया, क्योंकि हम लोगों ने कल जैसे मारुति प्लानिंग किया था, ठीक है, मारुति आप लोग को याद होगा, हम लोगों ने प्लानिंग किया था, एक मिनट, कि मार्केट एक दिन ऊपर चला जाए, फिर एक दिन हॉल्ट करे, उसके बाद एक, एक अगर नेगेटिव सिनेरियो आता बहुत अच्छा मूवमेंट करेगा, गैप अप, गैप अप किया और उसके बाद धड़ल्ले में मार्केट गिरा। तो यही सेम चीज हम, मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि अभी इसमें भी हो जाए, ठीक है। अच्छा खासा, अच्छा खासा मूवमेंट है, अभी मुझे समझने में ज्यादा टाइम नहीं लग रहा है मार्केट कि हाँ मार्केट ठीक ठाक चल रहा है। आज का एसएल जो मैंने दिया, I was pretty much okay to give the SL and let's see how exactly the market reacts tomorrow. Thank you so much for joining. आज मैं स्टॉक्स में एनालिसिस नहीं दे रहा हूँ क्योंकि मैं चाहता हूं कि अभी आप nifty banknifty में ही फोकस करें, क्योंकि दोनों बहुत अच्छे लेवल पे हैं। लेट्स सी कल क्या मूवमेंट होता है। Thank you so much, good day, take care.